Hello friends, CBSE board compartment exam की बात करें तो 25 सितंबर को class 10 math standard and math basic दोनों ही सब्जेक्ट्स का आपका क्लास 10 का जो है पेपर 25 सितंबर को होने वाला है। तो बेसिकली हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं 25 सितंबर को जो भी स्टूडेंट्स क्लास 10 के पेपर देने जा रहे हैं तो उसमें मैथ स्टैंडर्ड के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे बात डिस्कस करने वाले हैं। और एक बात मैं आपको और बता दूं, ये मैथ का जो है पार्ट टू वीडियो होने वाला है, तो अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो पार्ट वन देख लीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए जो भी क्वेश्चंस प्रिपेयर कर रहा हूँ या आपके सामने जो भी क्वेश्चंस मैं ला रहा हूँ स्पेशली मैं हैंड रिटन आपके लिए स्पेशली प्रिपेयर करता हूँ। उसके बाद हैंड रिटन में आपको पार्ट वन पार्ट टू देखने को मिलेगा, क्योंकि मैंने साइंस के लिए भी मैंने पार्ट वन पार्ट टू और पार्ट थ्री तीन मैंने पार्ट प्रोवाइड किए हैं, तो सारे ही हैंड रिटन में हैं। तो इस वीडियो को अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, और इसी तरीके से आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आगे भी आपको प्रोवाइड कराऊंगा, क्योंकि आपके पास ट्वेंटी थ्री और ट्वेंटी फोर तारीख है। तो मैं आपको कल तक यानी कि कल तक आपकी पूरी जितनी आपकी स्ट्रेटजी होती है आप अपनी तरफ से लगा दीजिए। मैं भी आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस प्रिपेयर कर रहा हूं और जल्द से जल्द मैं आपको क्वेश्चंस भी आपको जल्दी से जल्दी प्रोवाइड करा रहा हूं। मैंने लास्ट ईयर का मैथ का Compartment का जो पेपर है वो भी मैंने चैनल पे अपलोड कर रखा है, तो अगर आप वो भी देखेंगे तो आपको चैनल पर आप विजिट करेंगे तो आपको मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं एमसीक्यू क्वेश्चन से। एमसीक्यू क्वेश्चंस आपको टेस्ट की तरह करना है, जैसे कि आपने मैथ का पार्ट वन वीडियो देखा होगा या साइंस का अगर आपका Compartment होगा तो आपने पार्ट वन पार्ट टू या पार्ट थ्री वीडियो देखा होगा तो आपको पता होगा एमसीक्यू क्वेश्चंस इसलिए होता है ताकि आपकी ट्वेंटी थ्री है यानी कि आज ट्वेंटी थ्री हो चुका है, कल ट्वेंटी फोर होगा और आपके पास चौबीस घंटे से भी कम समय बचेंगे, तो आपकी अभी तक कितनी तैयारी हुई है ये आपको पता चलेगा एमसीक्यू से। आपके एक भी क्वेश्चंस का जवाब आता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा, क्योंकि आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कौन से वो स्टूडेंट है जिन्होंने एटलीस्ट जवाब देने की कोशिश की, उन्होंने एक ही दिया लेकिन दिया जरूर है, ये आपको पता चलेगा। आप लोग जवाब दीजिएगा। और साथ ही साथ मैं लास्ट वीडियो में जिन स्टूडेंट्स ने सही जवाब दिए थे या जिन स्टूडेंट्स ने जवाब देने की कोशिश की थी यानी एक क्वेश्चंस का भी जवाब दिया था, उनका नेम मैं आपको साथ साथ इस वीडियो में बताऊंगा। तो देखिए क्वेश्चंस की शुरुआत करते हैं एमसीक्यू से, एमसीक्यू के क्वेश्चंस की शुरुआत करते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या लिख रखा है, the coordinate of a point आपको ए दे रखा है वाई एक्सिस पे जो फाइव है, और बी कोऑर्डिनेट है आपको दे रखी दे रखा है माइनस थ्री कॉमा वन। तो ये देखिए काफ़ी आपका जो फॉर्मूला बेस्ड सवाल है, यानी कि आपको जो लेंथ पूछ रहा है यानी लेंथ आपको ए भी पूछ रहा है, तो यानी कि ये देखिए ये लेंथ पूछ रखा है, जो पहला कोऑर्डिनेट आपको दे रखा है वाई एक्सिस पे वो आपको फाइव है, और सेकंड जो आपको दे रखा है माइनस थ्री कॉमा वन है। तो आपको डिस्टेंस फॉर्मूला लगा के सीधा आप कर सकते हैं। इसका चार ऑप्शन है आपके सामने यहाँ पे two unit, five unit, four unit और थ्री यूनिट। आपको जिसमें सूटेबल समझे आप ए बी सी डी या वन टू थ्री फोर में आप क्वेश्चंस का जवाब नीचे दे दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि कौन से स्टूडेंट हैं जिन्होंने सबसे ज़्यादा सही जवाब दिए हैं। तो इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर टू की बात करें तो क्वेश्चन नंबर टू देख सकते हैं, which of the term AP का क्वेश्चन है, यानी कि एपी के भी एमसीक्यू क्वेश्चंस बन जाते हैं। तो एपी के क्वेश्चन आप देखिए यहाँ पे 92, 84, 84 और 80, ये जो आपको लास्ट में है इज 20, यानी ये पूछ रहा है कि कौन सा टर्म जो है वो लास्ट जो जीरो होगा। तो ये देखिए यहाँ पे आपको आपको एन सिंपली एन फाइंड करना है। तो ये आपको ये भी फॉर्मूला बेस्ड सवाल है, यानी कि आप एपी का फॉर्मूला पुटअप करिए, सारी वैल्यू पुटअप करिए और लास्ट में आपको एन निकल के आ जाएगा A eleven, A twenty four, A ए फोर्टीन और ए फोर। तो ये इस तरीके से चार ऑप्शन हैं। तो इसका जवाब आप नीचे क्वेश्चंस यानी कमेंट सेक्शन में दीजिएगा, मैं आपको बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। तो देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, if the perimeter of a circle is equal to that square then the ratio of area. आपके अगर रेशियो पूछ रहा है इसमें, एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा, आप जो भी क्वेश्चंस पढ़े हैं आपको क्वेश्चंस को पहले केयरफुली पढ़िए कि क्वेश्चंस क्या कह रहा है और मुझे क्या फाइंड करना है। तो चलिए मैं आप इसका क्वेश्चंस यानी कि इसका ऑप्शंस को देख लेते हैं। तो पहला रेशियो जो निकल के सामने आता है two ratio seven, seven ratio twenty, eleven ratio fourteen और फोर्टीन रेशियो इलेवन। तो ए बी सी डी या वन टू थ्री फोर में आप जैसे सूटेबल समझे आप नीचे क्वेश्चंस का जवाब जो है नीचे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। तो इसी तरीके से आखिरी और चौथा क्वेश्चंस की बात करें तो देखिए आखिरी क्वेश्चंस क्या कह रहा है, ये पूरी तरीके से फॉर्मूला बेस्ड सवाल होता है। और मैंने मैथ में आपको तैयारी के दौरान ये जो पार्ट वन वीडियो डाला है तो उसमें भी आपको बताया था कि देखिए मैथ में क्या होता है कि कई सारे जो सवाल है, कई सारे चैप्टर्स जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट कई सारे चैप्टर्स हैं आपके जो केवल केवल जो है फार्मूला बेसिस पे सवाल होते हैं। यानी कि अगर आपको फार्मूले आते हैं तो चैप्टर को ईजिली कर सकते हो। मैंने तो आपको ये भी कहा है कि अगर थ्री मार्क्स का कोई क्वेश्चन आता है, अगर आपको सारी वैल्यूज़ दे रखी है, आपको फॉर्मूले याद है, लेकिन अगर आप आखिर तक आप क्वेश्चंस को करते हैं, सारी वैल्यू पुटअप करते हैं, लेकिन आंसर्स भी नहीं निकल पाते हैं, तो ऐसा नहीं है कि एग्जामिनर्स आपको पूरे के पूरे थ्री मार्क्स के आपको कट जाएंगे। आपको थ्री मार्क्स में आपने जितना किया है आपको टू मार्क्स या वन पॉइंट फाइव मार्क्स आपको ज़रूर मिलेंगे। तो एटलीस्ट आप क्वेश्चंस को ट्राई करिएगा ज़रूर से ज़रूर। आपके जो भी क्वेश्चंस आते हैं आपको जितना आधा भी आता है तो आप आधा क्वेश्चन को ज़रूर से ज़रूर करके आइएगा। तो इसी तरीके से देखिए क्वेश्चन नंबर फोर की ओर बढ़ रहे हैं तो perimeter of a sector of angle आपको जो फोर्टी फाइव डिग्री दे रखा है ऑफ ए सर्कल का, तो रेडियस आपको इतना दे रखा है, तो आप इसको फाइंड करिए और आपका ऑप्शन है ए बी सी डी, इसका नीचे जवाब दीजिएगा। तो चलिए मैं आप आपको नेम बताता हूँ जिन्होंने लास्ट वीडियो में सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चंस के जवाब है वो सही दिए हैं या उन्होंने स्टूडेंट्स ने सवाल के जवाब देने की कोशिश की है। आप लोग भी इन जो चार क्वेश्चंस मैंने पूछे इसका जवाब आप नीचे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। तो चलिए बताता हूँ लास्ट वीडियो में कौन कौन से स्टूडेंट हैं जिन्होंने जवाब दिए हैं। देखिए पहला जो आपके स्टूडेंट्स है, सभी स्टूडेंट्स का नेम जो है स्क्रीन पे फ्लैश हो रहे हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। पहला जो है विशाल गुप्ता, दूसरे जो है इरशद अहमद, और तीसरे जो स्टूडेंट्स निकल के सामने आते हैं पंकज वर्मा, चौथे जो हैं विश्वा, उसी तरीके से जो आपके पाँच में आते हैं हंसराज पटेल, फिर राजीव राजीव कुमार, फिर हेमंत, फिर कशीश, फिर आस्था, फिर आयुष, फिर अतुल, फिर विजय, और इसी तरीके से आखिरी है जिन स्टूडेंट्स का नेम यहाँ पे यहाँ इनका मेंशन नहीं कर रखा है इन्होंने। अगर इनका नेम अगर आप ये लिखते हैं तो नीचे मैं इनका नेक्स्ट वीडियो में इनका नेम बता दूंगा। तो इस तरीके देखिए इन सारे स्टूडेंट्स ने देखिए जवाब देने की कोशिश की है। तो इसी तरीके से मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि कौन से स्टूडेंट है, यानी कि आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में जवाब दीजिए, और नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि कौन से वो स्टूडेंट है जिन्होंने जवाब देने की कोशिश की, और मैं साथ साथ आपको ये भी बताऊँगा कि उनके कितने जवाब सही हैं।
तो चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव से शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव जो है ये फोर मार्क्स का क्वेश्चन है। आपको यहाँ पे देखिए एपी में कई बार ये पूछ लिया जाता है। The sum of S term यानी first even natural number is given by रे, आपको रिलेशन दे रखा है तो find n if the sum आपको इतना दे रखा है तो आपको एंड फाइंड करना है। रिलेशन भी आपको यहाँ पे दे रखा है तो देखिए फोर मार्क्स के क्वेश्चन बन जाते हैं। कई सारे चैप्टर्स हैं तो सारे चैप्टर को आप इक्वली करिए। एनसीईआरटी के हर एक चैप्टर्स इंपॉर्टेंट होते हैं और लास्ट टाइम पे तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट हो रहा है स्टूडेंट्स का अपना जो पूरा है चैप्टर को रिवाइज करिए, क्योंकि रिवाइज करना बेहद ज़रूरी होता है। आपने पूरी चैप्टर्स को कंप्लीट किए हैं लेकिन लास्ट टाइम पे जो स्टूडेंट्स का कहना होता है कि वो भूलने लगते हैं, तो ये चीज़ आपके साथ नहीं होना चाहिए। तो आप सारे चैप्टर्स जो भी आपने पढ़े हैं, जो भी चैप्टर्स आप अच्छी तरीके से कर रहे हैं, उन चैप्टर्स को एटलीस्ट रिवाइज भी करते चलिए, क्योंकि समय आपके पास कम है। ट्वेंटी थ्री और ट्वेंटी फोर दो डेज का यानी दो दिन ही आपके पास समय है और आज का दिन को काट दिया जाए तो केवल आपके पास कल का समय, कल ट्वेंटी फोर तारीख और ट्वेंटी फोर आवर्स ये दो है, यानी कि आप यहाँ पे देखिए डेट ट्वेंटी फोर आवर, आपका आवर्स भी ट्वेंटी फोर होगा कल से। तो ऐसे में आपको तैयारियाँ उसी अनुसार से करनी है। सारे एनसीईआरटी बुक के जो आपने क्वेश्चंस पढ़े हैं सारे को आपको इक्वली आपको टाइम देना है सभी क्वेश्चंस को, यानी वेटेज वाले क्वेश्चंस को आप देख के चलिए। और सबसे पहले आप अपने थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स को कंप्लीट करके रखिएगा। थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स इस तरीके से कंप्लीट करिए, वेटेज को चैप्टर को लेकर कंप्लीट कर सकते हैं कि चाहे किसी टाइप का इस चैप्टर से क्वेश्चन आ जाए लेकिन मुझे वो करना है। तो इसी तरीके से देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, ये आपका थ्री मार्क्स का क्वेश्चन, कई बार इस टाइप के भी क्वेश्चन आ जाते हैं, ये टू मार्क्स में भी क्वेश्चन इस टाइप को देखने को मिलते हैं आपको, टू से थ्री मार्क्स में ही क्वेश्चन इजीली देखने को मिल जाते हैं। तो इस देखिए इस तरह के क्वेश्चन है, फाइंड ऑल द जीरो आपको पॉलिनोमियल फाइंड करना है। आपको यहाँ पे टू जीरोस आपको दे रखे हैं, रूट फाइव बाई थ्री आपको minus root five one three, तो इस तरीके से देखते हैं ये थ्री मार्क्स में क्वेश्चंस बन जाते हैं। तो नेक्स्ट आप क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, देखिए इस टाइप का भी क्वेश्चन एनसीईआरटी बुक का क्वेश्चन है। एनसीईआरटी बुक में आपको इस टाइप के कई सारे क्वेश्चंस मिलेंगे और कई बार ये क्वेश्चन है मोस्टली पूछ लिए जाते हैं आपके Compartment के पेपर में। तो देखिए इस तरीके से क्वेश्चंस हैं, तो देखिए करना इन सारे क्वेश्चंस की भी एक बार अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करिएगा। A train travelling at a uniform speed of 360 kilometer would have taken time 48 minutes less to travel the same distance of its speed were 5 kilometer hours more. Find the original speed आपको यहाँ पे फाइंड करनी है। तो ये फोर मार्क्स का क्वेश्चन इस टाइप के बन जाते हैं। तो इस टाइप के भी क्वेश्चन आपको एक बार अच्छी तरीके से देखना है। तो इसी तरीके से आखिरी ये भी क्वेश्चन है, यानी कि आठवां क्वेश्चन की ओर बढ़े तो ये आपका ट्रिग्नोमेट्री चैप्टर का क्वेश्चन है। तो ट्रिग्नोमेट्री चैप्टर ही मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इससे रिलेटेड कई सारे क्वेश्चंस आपके टेंथ में बनते हैं। टेंथ के Compartment का पेपर हो या आपके बोर्ड का पेपर हो, दोनों जगह ही आपके लिए ट्रिग्नोमेट्री इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। कई सारे चैप्टर है, सारे चैप्टर इंपॉर्टेंट है, लेकिन ट्रिग्नोमेट्री से भी मोस्टली क्वेश्चंस बनते हैं, जो वेटेज वाले ही क्वेश्चंस यहाँ से बनते हैं। तो ट्रिग्नोमेट्री का भी प्रैक्टिस करिए। तो यहाँ पे देखिए ट्रिग्नोमेट्री का फोर मार्क्स का क्वेश्चन है। तो इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर नाइन यानी नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो देखिए थ्योरम यानी कि प्रूफ डेट का क्वेश्चन आया है और थ्योरम की हम यहीं पे बात ही कर रहे हैं तो थ्योरम भी मैं आपको बताता हूँ। कई सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके एनसीईआरटी में थ्योरम भी है तो उन्हें कर लीजिएगा। जैसे पहला तो आपका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है बोर्ड के लिए भी पाइथागोरस है, या कई सारे दूसरे दो, तीन, चार कई सारे थ्योरम है। तो इन थ्योरम को एक बार अलग अलग पेज में लिख के आप सारी थ्योरम के दो तीन बार लिख कर प्रैक्टिस करिए, क्योंकि ये क्वेश्चन जब भी आएगा, यानी कि अगर आएगा क्वेश्चन तो ये थ्री मार्क्स से लेकर फोर मार्क्स में ही आएंगे। तो ये क्वेश्चन अगर आपको एक भी आ जाते हैं और अगर आपने एक अच्छी तरीके से आपकी प्रैक्टिस होगी तो आप इन्हें करके तो थ्री मार्क्स आपका हंड्रेड परसेंट यहाँ से पूरा हो जाएगा। और कई सारे जो अंडर रूट के क्वेश्चंस हो जाते हैं, under root three J rational irrational, कई सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। एक वीडियो में सारे क्वेश्चंस को कंप्लीट करना बेहद मुश्किल होता है। मैंने पार्ट वन में भी इस टाइप के कई सारे क्वेश्चंस के डिस्कशन किए हैं, तो उसे भी आप एक बार अच्छी तरीके से देखिए। पार्ट टू का वीडियो देख लीजिए, पार्ट थ्री के लिए आप नीचे कमेंट करिए तो मैं आपको जल्दी से जल्दी प्रोवाइड करा दूंगा। तो इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, ये टू मार्क्स का क्वेश्चन है, एपी का क्वेश्चन है। देखिए ये ना N AP if the sum of first n term आपको दे रखा है, एस एन आपको दे रखा है, तो ये तो फाइंड आपको एपी करना है। तो ये टू मार्क्स में क्वेश्चन इस टाइप के बन जाते हैं। तो सारी क्वेश्चंस का आप अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करिए। तभी इस वीडियो में इतना ही। आपके कोई भी क्वेश्चंस के डाउट हो तो नीचे पूछ सकते हैं, या पार्ट थ्री के लिए आप नीचे कमेंट जरूर करिएगा, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में जल्द से जल्द प्रोवाइड कराऊंगा। तभी इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।